ठिठुरती सर्दियों के दिनों में अगर एक कप गर्मा गर्म चाय पीने को मिल जाए तो वाह, क्या बात है, इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता। दोस्तों, चाय तो आपने बहुत ही पी होगी, लेकिन एक बार ये चाय आप बनाकर ज़रूर पिए। आप अब तक की जितनी भी चाय आपने पी है वो सब भूल जाओगे। तो अब की बार इस चाय को आप ज़रूर बनाकर पिएं, क्योंकि आपकी रोज़ाना पीने वाली चाय के मुताबिक कई ज़्यादा टेस्टी है, पौष्टिक है और स्वास्थ्यवर्धक है। क्योंकि इस चाय को बनाने में जिन भी चीज़ों का हमने यूज़ किया है वो सारी चीज़ें मिलकर आपको इस ठिठुरती ठंड से तो बचाएंगी ही, साथ में गर्माहट भी देंगी और स्वस्थ रखेंगी और आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएंगी, जो कि आजकल तो बेहद ज़रूरी है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और कई तरह के वायरल संक्रमण की चपेट में आने का भी जोखिम बना रहता है। तो ऐसे में अपनी इम्यूनिटी को मजबूत बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। तो नमस्कार, हेलो एवरीवन, Ghar Ka Khana Sehat Ka Khazana में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं Amla ki chai यानी Amla tea, जो कि हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए काफ़ी बेस्ट और एक हेल्दी ऑप्शन है।
तो आंवले की इस स्वादिष्ट और स्वास्थ्यवर्धक चाय को बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए होंगे आंवला। तो यहाँ पर हम एक कप चाय बना रहे हैं तो एक कप चाय के लिए एक आंवला काफ़ी है। तो दोस्तों, आंवला की चाय बनाने के लिए सबसे पहले आप आंवले को अच्छे से धो लीजिए और फिर इसके बाद आप कद्दूकस कर लीजिए उसको। दोस्तों, आंवला एक ऐसा वंडर सुपर फूड है जो आपको सर्दियों के सीजन में मार्केट में चारों तरफ मिल जाता है बड़ी आसानी से। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और इसके अलावा इसमें पोटेशियम, आयरन, मैग्नीज, कैल्शियम और भी कई सारे पोषक तत्वों के साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर है ये, जो हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हमने आंवले को कद्दूकस कर लिया है और ये जो आंवले का बीज है इसको हम साइड में रख देंगे। आंवले को कद्दूकस करने के बाद अब हमें चाहिए यहाँ पर अदरक का एक छोटा टुकड़ा, जिसका छिलका उतार कर हमने धो लिया है। तो अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। दोस्तों, अदरक भी एक ऐसा सुपर फूड है जो स्वास्थ्य से जुड़ी कई समस्याओं का मुकाबला करने में सक्षम है, जैसे कि खांसी, गले में खराश या कोई सूजन संबंधी समस्या हो, उसके खिलाफ लड़ने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो यहाँ पर हमने अदरक को और आंवले को कद्दूकस कर लिया है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो आंवले की चाय बनाने के लिए हम यहाँ पर रख लेंगे एक पैन और इसमें हम डाल देंगे एक गिलास करीब पानी। पानी डालने के बाद आप गैस को ऑन कर लीजिए और गैस की फ्लेम को मीडियम में रखिएगा। इसके बाद आप इसमें डाल दीजिए कद्दूकस किया हुआ आंवला और अब इसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ ये अदरक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ताज़े पाँच से छः करीब पुदीना के पत्ते। दोस्तों, पुदीना पेट दर्द या पेट से जुड़ी कई बीमारियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसके बाद इसमें आप डाल दीजिए एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। दोस्तों, दालचीनी में कई सारे ऐसे पौष्टिक तत्व मौजूद हैं जो आपके शरीर को अंदरूनी तौर पर शक्तिशाली बनाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पाँच से छः काली मिर्च के दाने। आप इसे कूट के भी डाल सकते हैं। ये वात और कफ को नष्ट करती है। तो इसे हम एक बारी चला लेंगे और लो फ्लेम में करीब दस मिनट तक हम इसे उबालेंगे। बीच बीच में एक दो बारी चेक भी करते रहिएगा। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं चाय को उबलते हुए। तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, चाय में उबाल आ गया है और पानी भी पहले से थोड़ा कम हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गुड़।
गुड़ की तासीर भी गर्म होती है तो ये सर्दी जुकाम और कफ में काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आप स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा गुड़। आप बिना गुड़ के भी बना सकते हैं इसको। तो इसको एक बारी चला लेंगे और ढक कर इसको वापस से लो फ्लेम में पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच में एक दो बार चेक भी कर लेंगे। तो दो मिनट हो गए हैं और गुड़ हमारा देखिए अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, ये ऑप्शनल है लेकिन इससे चाय का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप पी के देखिएगा एक बारी। लेकिन काली नमक वाली चाय अगर आप ठंडी के दिनों में पीते हैं तो इसके अलग ही फ़ायदे होते हैं। सर्दी जुकाम और गले की खराश से आपको राहत मिलती है, साथ ही कफ को आसानी से बाहर निकालता है। तो नमक डालने के दो तीन मिनट बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो ये लीजिए हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, पौष्टिक और स्वास्थ्यवर्धक आंवले से बनी ये चाय बनकर रेडी है। तो फटाफट से ले लेंगे हम एक ग्लास मग और इसमें हम डालेंगे अपनी गर्मा गर्म फर्स्ट क्लास आंवले से बनी इम्यूनिटी बूस्टर Amla Tea. तो अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आप आंवले से बनी कोई ना कोई चीज़ ज़रूर खाइए। चाहे आप आंवले से बनी ये चाय पीजिए, चाहे आंवला से बनी चटनी खाइए, चाहे आंवला से बने अचार, मुरब्बा, क्योंकि आंवले में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो अगर आप आंवले से बनी कोई और रेसिपी जानना चाहते हैं, जैसे कि आंवले की मज़ेदार खट्टी मीठी गुड़ से बनी चटनी, आंवले का मुरब्बा या अचार, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहें तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आंवले से बनी ये बहुत ही टेस्टी, पौष्टिक और स्वास्थ्यवर्धक गर्मा गर्म Amla Tea ज़रूर बनाइए, पीजिए और इसके मज़े लीजिए। उम्मीद करती हूँ आज की हमारी आंवले से बनी बहुत ही टेस्टी, पौष्टिक और स्वास्थ्यवर्धक Amla Tea आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई है, जानकारी पसंद आई, तो वीडियो को लाइक ज़रूर ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल में नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर बजा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.